Hello and welcome to Artfilmworks, I am Amar Rao and आज हम बात करने वाले हैं इस ट्यूटोरियल में कि आप अपने वीडियो को, अपने शॉर्ट को जिस पे आप वर्क कर रहे हैं उसे कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं हैंड ड्रॉन 2D Sketch के फॉर्म में, पेंसिल स्केच के फॉर्म में, पेन स्केच के फॉर्म में। सो, देखेंगे इस ट्यूटोरियल में स्टार्ट टू एंड प्रोसेस क्या है इसका और किस तरीके से वर्क करता है। सो, सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे मैंने इस वीडियो को कन्वर्ट किया है। सो, इसे हम प्ले करते हैं वीडियो को। सो, आप देखेंगे ये जो फ्लावर्स हैं ये मूव कर रहे हैं यहाँ पे एंड इसी को मैंने कन्वर्ट किया है। सो जो इसका रिजल्ट है वो भी मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। ओके, सो आप देखेंगे ये जो इसका रिजल्ट है और ये हमें पेन स्केच, पेंसिल स्केच के फॉर्म में नज़र आ रहा है एंड बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। मैंने इसे यूज़ किया है अपने प्रोजेक्ट्स में एंड I hope कि आप लोगों को भी पसंद आएगा ये प्रोसेस। सो स्टार्ट करते हैं। ओके, सो जो हमारी वीडियो है इसे हम सेलेक्ट करेंगे एंड ड्रॉप करेंगे न्यू कॉम्प बटन पे। ऑलराइट, सो हमारे पास यहाँ हमारी वीडियो आ चुकी है एंड हम इसे प्ले करेंगे। ओके, तो आप देख रहे हैं जो वीडियो मूव हो रही है, इसके जो लीव्स है वो मूव कर रही हैं। ओके, सेकेंड स्टेप हम चलेंगे। सो ये जो हमारी लेयर है इसे हम सेलेक्ट करेंगे एंड डुप्लीकेट करेंगे। सो प्रेस करेंगे कंट्रोल डी। सो जो टॉप कॉपीज़ है, अभी हमारे पास दो कॉपीज़ हैं। सो जो टॉप कॉपीज़ है इसके ऊपर हम वर्क करेंगे। सो, सबसे पहले इसका जो की है, जो इसकी जो मेन जो इफेक्ट है जिसके थ्रू ये चीज़ क्रिएट होती है वो है स्मार्ट ब्लर। सो चूज़ करेंगे effects and blur and sharpen and यहाँ से स्मार्ट ब्लर। सो जब आप स्मार्ट ब्लर इसके ऊपर चूज़ करेंगे तो आप देखेंगे अप्लाई करने के बाद कि यहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए हैं, बट जो एजेस हैं वो बहुत शार्प हो गई हैं। आप देख रहे हैं बहुत हार्ड एजेस हैं इसकी, और अगर इसे ऑफ करेंगे तो आप देखेंगे बिल्कुल ये सॉफ्ट है। और यहाँ पे जैसे ही हम मैंने इसके ऊपर स्मार्ट ब्लर अप्लाई किया सो इसकी जो एजेस हैं वो हार्श हो गई हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आगे का प्रोसेस। एंड यहाँ पे देखेंगे कि इसमें सबसे पहला ऑप्शन है रेडियस, थ्रेशोल्ड एंड जो मोड है। सो, जो की है वो मोड में है। सो, यहाँ पे अभी हम जब इसे ओपन करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे एज ओनली और ओवरले। सो इसको हम सेलेक्ट करेंगे एज ओनली पे। सो जैसे ही हम इसे एज ओनली पे सेलेक्ट करेंगे सो आप देखेंगे ये ब्लैक और व्हाइट के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया है। अभी क्या हुआ है कि एक स्ट्रोक के फॉर्म में इसने हमें ये जो हमारी डिटेलिंग है इस वीडियो में उसे प्रेजेंट किया है। सो हम इसे देखेंगे ये प्ले भी हो रहा है और ये जो हमारे जो फ्लावर्स हैं मूव कर रहे हैं। बट प्रॉब्लम क्या है कि अभी जो ये इफेक्ट अप्लाई करने के बाद जब हमने इसे एज ओनली पे क्लिक किया तो ये जो लेयर है ये ब्लैक और वाइट के फॉर्म में है, मीन्स कि इसका जो बैकग्राउंड है वो प्योर ब्लैक है। सो, हमें क्या चाहिए है, जो हमने ओरिजिनल शॉट में देखा था कि जो हमारा ये बीजी है, आप इसे देखेंगे और अगर मैं ऑफ करूंगा यहाँ से और इसको ट्रांसपेरेंसी ऑन करूंगा तो आप देखेंगे जो लेयर है ये ट्रांसपेरेंट है और इसके जो बैकग्राउंड में वो कुछ भी नहीं है। आप कोई भी चीज़ यहाँ यूज़ कर सकते हो। एंड अगर आप चाह रहे हैं कि जो इसकी डिटेलिंग है वो और क्लियर करनी है, आपको और ज़्यादा डिटेल रखने हैं, सो जो रेडियस का पार्ट है इसे हम इंक्रीज़ कर सकते हैं। Like अभी आप देख रहे हैं जो इसकी आउटलाइंस की जो रेडियस है वो थ्री पे है एंड इसे हम इंक्रीज़ करेंगे अगर लाइक इसे हम चूज़ करते हैं फिफ्टी पे ओके, सो आप देखेंगे जो इसकी रेडियस है वो इंक्रीज हो चुकी है एंड जो इसका थ्रेशोल्ड है वो आप अपने अकॉर्डिंगली चूज़ कर सकते हैं। लाइक अभी हमारे जो थ्रेशोल्ड है वो 20 पे है एंड यहाँ पे अगर हम थ्रेशोल्ड को इंक्रीज़ करेंगे तो जो इसकी डिटेलिंग है वो कम होगी। लाइक अगर हम इसे अराउंड 60 करते हैं तो आप देखेंगे जो स्ट्रोक्स हैं कम हो जाएंगे। ओके, सो आप अपने अकॉर्डिंग इसे रख सकते हैं। हम अभी ज़्यादा डिटेलिंग के साथ जाएंगे। सो इसका जो थ्रेशोल्ड है वो हम लाइक 20 पे करते हैं। सो अभी हमारे पास मैक्सिमम डिटेलिंग है जो कि थोड़ी डिसेंट लगेगी। एंड अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारी वीडियो है इसका जो बैकग्राउंड है वो आप देख रहे हैं अभी डार्क सॉलिड है, ब्लैक है। सो ये हमें ट्रांसपेरेंट चाहिए है जिससे कि हम अपने बैकग्राउंड में जो भी एलिमेंट्स यूज़ करना चाह रहे हैं वो हम यूज़ कर सकें और अपने जो एनिमेशन जो हमने एक पेंसिल स्केच की जो एनिमेशन क्रिएट की है उसको हम और ब्यूटीफाई कर सकें। सो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपल सेलेक्ट करेंगे जो बॉटम वाली लेयर है एंड चूज़ करेंगे ट्रैक मैट्स को। इसके थ्रू हम इसे क्रिएट करेंगे। सो चूज़ करेंगे ट्रैक मैट एंड यहाँ से इसको हम चेंज करेंगे ल्यूमा मैट में। सो जैसे ही हम इसे ल्यूमा मैट में कन्वर्ट करेंगे आप देखेंगे यहाँ पे ये जो हमारा बैकग्राउंड है वो चला गया है यहाँ से। एंड हम इन दोनों लेयर्स को सेलेक्ट करके अगर मूव करेंगे तो आप देखेंगे ये जो हमारी लेयर है वो ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। नाउ अभी आप देख रहे हैं जो इसका कलर है वो ओरिजिनल वीडियो का इसमें जो हाईलेशन है वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है। सो अगर आप एज it is use करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, और अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो उसको सेलेक्ट करें लेयर को एंड इसके ऊपर एक फिल अप्लाई करें। सो आप देखेंगे यहाँ पे एक रेड कलर में ये कन्वर्ट हो गया है एंड यहाँ से आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं like black and okay. Okay and इसके नीचे अब हम एक बैकग्राउंड क्रिएट करेंगे, सॉलिड वाइट सॉलिड क्रिएट करेंगे। ओके, आप कोई भी एनिमेशन हो, कोई भी वीडियो हो, इसके पीछे यूज़ कर सकते हैं। एंड अभी हमारा एक स्केच फॉर्म में प्रॉपर तरीके से कन्वर्ट हो चुका है एंड इसे हम प्ले करके देखेंगे। तो इस तरीके से आप अपनी किसी भी वीडियो में इस Technique को यूज़ कर सकते हैं और इस Technique के थ्रू इस तरीके के रिजल्ट्स को अचीव कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं आप थोड़ा सा मॉडर्न करना अपने शॉर्ट को और अपने वीडियो को, जो ये प्रोसेस है, तो आप बैकग्राउंड में एलिमेंट्स ऐड कर सकते हैं और स्केचिंग ऐड कर सकते हैं, कोई भी किस तरीके की भी बैकग्राउंड क्रिएट कर सकते हैं। सो एक क्विक एग्जाम्पल और दिखाना चाहूँगा एक दूसरे शॉर्ट को आप लोगों के सामने। सो यहाँ पे मैंने एक फ्लैग शॉट है जो प्लेस किया हुआ है एंड आप देख रहे हैं जो फ्लैग है मूव कर रहा है। सॉरी, इसकी जो वॉइस है वो मैं क्लोज करता हूँ। ओके, सो इसकी भी जल्दी से अपन एक क्विक एग्जांपल देखेंगे। सो इसको कंट्रोल डी करेंगे। सो जो टॉप कॉपी है इस पर अप्लाई करेंगे हम स्मार्ट ब्लर। सो यहाँ से टाइप करेंगे हम इसके ऊपर स्मार्ट ब्लर। ओके, एंड जो इसकी रेडियस है वो एज it is छोड़ेंगे अभी फिलहाल के लिए। इसको चूज़ करेंगे एज ओनली पे। तो आप देखेंगे यहाँ पे भी हमारे पास वो सेम रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं हमें, जो एजेस हैं वो दिख रही हैं यहाँ पे। एंड रेडियस है, आप इसको इंक्रीज़ करेंगे तो जो डिटेल है वो बढ़ेंगे, और अगर आप नहीं चाहते कि इसके डिटेल्स इंक्रीज़ हों सो आप इसको एज it is अभी रखते हैं यहाँ पे। एंड जो इसका थ्रेशोल्ड है वो थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे तो ये जो बीच के डिटेल्स हैं, या आप अगर रखना चाह रहे हैं तो इसको नॉर्मल सेम रख सकते हैं इस पर।
ओके, सो अभी ये सेट है एंड इसको जो इसका जो ट्रैक मैट है वो चेंज करेंगे लाइक यहाँ से ड्यूमा मैट। सो आप देखेंगे हमारे पास हम यहाँ पे ट्रांसपेरेंट फ्लैग है और आप इसके बैकग्राउंड में कोई भी एक सॉलिड लगा सकते हैं। राइट, मैं यहाँ से एक सॉलिड क्रिएट करता हूँ वाइट और इसके बैकग्राउंड में रखेंगे एंड इसके ऊपर आप अगर एज it is colour चाह रहे हैं तो आप ये कलर भी यूज़ कर सकते हैं एंड अगर आप चाह रहे हैं कि इसके ऊपर कोई एक, एक सॉलिड कलर यूज़ करना सो आप फिल करके इसको लाइक ब्लैक कर सकते हैं या ब्लू कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंगली ये चीज़ ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से आप अपने वीडियो को और अपने शॉर्ट को कन्वर्ट कर सकते हैं पेंसिल स्केच के फॉर्म में। सो I hope ये ट्यूटोरियल आप लोगों को यूज़फुल लगा होगा एंड अगर आप लोगों को कोई भी इश्यूज़ हैं After Effects में, कंपोजिटिंग में, विजुअल इफेक्ट्स में और इस ट्यूटोरियल में, सो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं कमेंट में आप लोगों को रिप्लाई करूँगा एंड कोशिश करूँगा आप लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं उसे सॉल्व कर पाऊँ। Thank you for watching. I am Amar Rao and we will see you in the next tutorial.